So hey guys good morning कैसे हैं आप सब? मैं मुकेश वर्मा, आप देख रहे हैं medicine king. सो गाइस ये वीडियो एक रिक्वेस्टेड वीडियो है। बहुत से लोगों ने बोला है कि भाई फंगल इन्फेक्शन के हम बहुत सी दवाइयाँ खाते हैं या पिल्स वगैरह लेते हैं, बट वो जड़ से ठीक होने का नाम नहीं लेते। दोस्तों मैं बता दूं, कम से कम 95% से ऊपर इंडिया के अंदर बहुत से लोगों को फंगल इन्फेक्शन है, जिसको हम हिंदी में बोलते हैं दांत खाज खुजली या किसी भी प्रकार का आपको फंगस हो जाता है। पर वो जितना भी आप ट्रीटमेंट करवाते हैं या फिर डर्माटोलॉजिस्ट से करवाते हैं, बहुत सी जगह से करवाते हैं, आपने बहुत से ऑइंटमेंट भी इस्तेमाल कर लिए हैं, बट वो बिल्कुल जड़ से ठीक होने का नाम नहीं लेता। बट दोस्तों आज हम आपके लिए लेकर आए हैं बहुत ही स्ट्रॉन्ग एक एंटी फंगल, और जिससे आपकी दांत खाज खुजली बिल्कुल जड़ से ठीक होने वाली है। तो गाइस इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, साथ में बेल आइकन को दबा लें, क्योंकि जो भी वीडियो हम अपलोड करें सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचे। चलिए गाइस वीडियो को आगे शुरू करते हैं। तो यहाँ पर हम आपके लिए लेकर आए हैं दोस्तों itrostred 200 mg, एक तरह का ये फंगल कैप्सूल है। तो यहाँ पर आप देखिए itraconazole इसका कंटेंट नेम है, और यहाँ पर बात करेंगे इसमें 10 कैप्सूल निकलते हैं। ये फुल वेजिटेरियन है। अगर आप मांसाहारी हैं या फिर आप मांसाहारी चीज़ें नहीं खाते तो आप इसको ईजिली इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पर बात करेंगे इसके एमआरपी के बारे में, तो दो सौ पचासी रुपये इसका एमआरपी है। एक्सपायरी डेट वगैरह गाइज आप यहाँ पर देख सकते हैं। चलिए आप इसको ओपन करके देख लेते हैं, आपको बताते हैं इसके इस्तेमाल के बारे में कि आप इसका इस्तेमाल कौन-कौन सी कंडीशंस के लिए और कर सकते हैं। तो यहाँ पर इसको बॉक्स को रखते हैं साइड में, और यहाँ पर आप देखेंगे बहुत सी प्यारी सी पैकिंग में है। उसके रेड कलर के कैप्सूल है गाइज। तो आप बात कर लेते हैं हम फंगल इन्फेक्शन आपका ठीक कैसे होगा। ये एक स्ट्रॉन्ग फंगल इन्फेक्शन के लिए एक स्ट्रॉन्ग ट्रीटमेंट है। जैसे कि 200 mg में itraconazole, अगर आप 100 mg का इस्तेमाल कर रहे हैं तो गाइस आप 200 mg का इस्तेमाल करें, जिससे आपका जो दांत खाज खुजली है बिल्कुल जड़ से ठीक होने वाला है। चलिए अब बात कर लेते हैं कॉमन फंगल इन्फेक्शन के बारे में। जैसे कि फंगल इन्फेक्शन में कवक संक्रमण भी आ जाता है, जिसको हम नाखून में फंगस हो जाती है। आपने देखा होगा कई बार नाखून बिल्कुल ब्लैक हो जाता है, उसमें फंगल हो जाता है, तो उस पर उसके लिए बहुत ही इफेक्टिव है ये कैप्सूल। और दोस्तों फंगल इन्फेक्शन जैसे कि दांत या फिर खाज खुजली होना या फिर एथलीट फुट इन्फेक्शन, तो उन कंडीशंस में भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। या फिर आपको किसी प्रकार के आपके सिर में फफोले हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा ईचिंग होती है, खुजली होती है, तो उन कंडीशंस के लिए भी itraconazole बहुत ही इफेक्टिव है। तो दोस्तों आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर दोस्तों आपके पिंपल, पिंपल की जगह आपके गोल गोल चकत्ते बनते हैं फेस के ऊपर या बॉडी के ऊपर और बहुत ज़्यादा ईचिंग होती है उनमें, तो उन कंडीशन में भी आप itraconazole का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों ऑल ओवर ये किसी भी तरह प्रकार की आपको फंगल इन्फेक्शन होती है, दांत खाज खुजली होती है, तो उसमें बहुत ही इफेक्टिव इसका रिजल्ट देखा गया है। और मैक्सिमम आप इसको इस्तेमाल कैसे करना है, बहुत से लोग पूछते हैं कि भाई हमें इसका इस्तेमाल कितने दिन तक करना है। तो गाइस मैं बता देता हूँ आपको, इसको मैक्सिमम दो से तीन महीने तक इस्तेमाल करें। रोज़ाना सुबह एक कैप्सूल लें, दो सौ एम जी का है। अगर आपके डॉक्टर बोलते हैं सुबह शाम लेना है, अगर आपको बहुत ज़्यादा फंगस है पूरे शरीर में है, तो आप इसका दो सौ एम जी का सुबह, दो सौ एम जी का शाम को भी इस इस्तेमाल कर सकते हैं। उससे पहले दोस्तों हम बताना चाहेंगे, कोई भी दवा का आप रिव्यू देखते हैं इस चैनल पर तो अपनी मर्जी से कोई भी दवा का या फिर इंजेक्शन का इस्तेमाल ना करें, उससे पहले अपने डॉक्टर की सलाह ज़रूर ले लें। चलिए बात कर लेते हैं इसके साइड इफेक्ट के बारे में। तो दोस्तों इसके साइड इफेक्ट आपको हो सकते हैं, आपको उल्टी, मितली या घबराहट हो सकती है, या फिर आपको सिर में दर्द हो सकता है, या फिर आपका नाक बंद या फिर दस्त वगैरह, इस प्रकार के आपको इस कैप्सूल के साइड इफेक्ट दिख सकते हैं। तो I hope दोस्तों आपको ये रिव्यू अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करिएगा। धन्यवाद।